Hello guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे खास tips and tricks लेके आए हैं जिन्हें हम यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। और देखिए, पहली टिप्स हमारी होगी रोटी को लेके। जब भी हम रोटी बनाते हैं तो हम क्या है कि अगर ऐसे ही रोटी बनाते हैं तो आटा नीचे गिरता रहता है और जिससे क्या है हमारा काम भी बढ़ता है और आटा भी वेस्ट होता है। तो देखिए, इस तरह से आप न्यूज़पेपर लगा लीजिएगा, जो भी आटा गिरेगा उस न्यूज़पेपर पे गिर जाएगा और जब हम इसको सफाई करेंगे तो ये आटे को क्या है हम फिर से यूज़ में ले सकते हैं या फिर आप गाय के लिए भी डाल सकते हो। तो इस तरह से देखिए हम अपने काम को करेंगे तो हमें बहुत ही आसानी होगी। और अगले टिप्स हमारे देखिए तिल के जो लड्डू बनते हैं उसी को लेके होगी। और मैं एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी जिससे आप बहुत ही आसानी से तिल के लड्डू बना सकते हो। तो देखिए, हमें तिल को कढ़ाई में डाल दिया है और इसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। और एक साइड में हमने देखिए गुड़ को लिया है और गुड़ को देखिए हम चाशनी नहीं बनाएंगे, इस तरह से हमें कट कर लेना है। जैसे हम सब्जी को कट करते हैं सेम हम गुड़ को भी ऐसे ही कट करेंगे। देखिए, तो बहुत ही आसान तरीके से हम बताएंगे आपको कि हम तिल के लड्डू कैसे बनाएंगे और एक छोटी सी टिप्स के जरिए। तो देखिए हम क्या करेंगे, इस तरह से हमने देखिए गुड़ को कट कर लिया है बारीकी से। और कट करने के बाद देखिए अब हमें क्या करना है, तिल को हमें अच्छे से सेक लेना है। और देखिए मैं कढ़ाई पे सेक रही हूँ और जब इसमें चटचट की आवाज़ आने लगे तब आप समझ गए ये तिल अच्छे से सीख गए हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसमें जो भी हमने गुड़ कट किया था वो सारा इसमें हम डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, इस टिप्स के ज़रिए आप लड्डू बनाओगे तो आपको बहुत ही आसानी होगी देखिए लड्डू बनाने में। और इस तरह से हम लड्डू बनाएंगे। देखिए, तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुड़ को। और गुड़ को मिक्स करने के बाद देखिए, और अब हम बनाएंगे देखिए लड्डू। तो लड्डू हम देखिए आसानी से हम बना सकते हैं। तो हमें इस तरह की एक पॉलीथीन लेनी है। देखिए हाथ से हम नहीं बनाएंगे, हाथ से क्या है बहुत ज़्यादा गर्म लगता है और हाथ में भी चिपकता रहता है। तो इस तरह से लड्डू भी आप बना सकते हो इस पॉलीथीन से। देखिए आपको इस तरह से घुमाना है और बहुत ही आसानी से देखिए गोल गोल लड्डू बन जाएंगे। देखिए देखिए आप देख सकते हो, तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल। तो इस तरह से हम पॉलीथीन से सारे लड्डू बना लेंगे, जितने भी हमारे लड्डू वो सारे हम इसी से बनाएंगे। और देखिए इस तरह से हम बनाएंगे। तो ये बहुत ही useful tips है फ्रेंड्स। तो मैंने देखिए इस तरह से सारे लड्डू को बना लिए हैं। तो अगर आपको ये वाली टिप्स पसंद आई है लड्डू बनाने की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं और अगले टिप्स भी हमारी बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए क्या होता है कि गैस अगर ख़त्म हो जाए तो हमें बहुत मुश्किल होती है रोटी बनाना। तो देखिए मैंने ये रखी है सिकड़ी। तो जी हाँ, सिकड़ी पे हम रोटी बना सकते हैं। तो ये सभी के घर में मिल जाती है सिकड़ी। तो तो देखिए इस तरह से हम सिकड़ी पे भी आसानी से रोटी बना सकते हैं। तो मैंने ये कोयले डाले हैं इसमें और मैं आपको रोटी बनाना बताऊंगी। देखिए किस तरह से हम रोटी बना सकते हैं।
तो देखिए, एक साइड में हमने कपड़ा रख के चकला रख दिया है और इस पर मैं देखिए रोटी बना रही हूँ। तो क्या होता है कि किसी के सिलेंडर एक ही होता है और अगर वो ही ख़त्म हो जाए तो उस टाइम हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है रोटी बनाना या फिर कोई भी चाय बनानी हो, दूध गर्म करना हो, कुछ भी अगर हमें गर्म करना हो तो हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आप इस टिप्स का यूज़ कर सकते हो और देखिए इस तरह से हम आसानी से देखिए सिगड़ी पे रोटी बना सकते हैं। तो आप चाहे जैसे इसको यूज़ में ले सकते हो, हमारे घर में ये मिल जाती है और अगर आपके पास इस तरह का नहीं है तो आप क्या कीजिएगा, कोई भी अगर आपके पास खाली जगह है, कच्ची जगह है तो आप वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ रख के और उसमें कोयले वगैरह डाल दीजिएगा और उसमें भी आप रोटी आसानी से बना सकते हो। तो देखिए, एक रोटी को हम नीचे की साइड में भी सेक सकते हैं इस तरह से। तो ये बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स, अगर हम इमरजेंसी में इसको यूज़ करें तो। तो अगर आपको ये टिप्स हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं। तो देखिए, पर्स पे अगर तेल गिर जाए तो इसको हम कैसे साफ़ कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स साफ़ करने का। एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी। देखिए, आपको क्या करना है कि गेहूँ का आटा ले लेना है और इस तरह से देखिए आपको जहाँ पर ये तेल गिरा है उसके ऊपर डाल देना है। डालने के बाद अब हम देखिए हाथ से इस तरह से इसको करेंगे तो ये आसानी से देखिए पर से तेल निकल जाता है। देखिए इस तरह से जो भी तेल था वो सारा आटा में आ गया है और इस तरह से देखिए हम पर्स को साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हो जो भी तेल था वो सारा आटा में निकल गया है और फर्श देखिए कितने अच्छे से साफ़ हुआ है। तो इस तरह से देखिए हम तेल जहाँ पर भी अगर गिरे तो हम इसको साफ़ कर सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका, इस तरह से आप कर सकते हो। और देखिए आटा कितना चिकना हो गया है। तो इस तरह से देखिए हम आटे से पर्स को साफ़ कर सकते हैं। और अगली टिप्स हमारी देखिए कैसरोल को लेके होगी। जब भी हम कैसरोल में रोटी रखते हैं तो क्या होता है कि अगर या तो हम न्यूज़पेपर लगाते हैं या फिर कोई कॉटन का कपड़ा लगाते हैं, लेकिन उस टाइम हमारे कोई भी चीज़ हमारे पास ना हो तो हम क्या लगा सकते हैं देखिए, जिससे क्या है हमारी रोटी ख़राब ना हो। तो हमें क्या करना है कि चम्मच ले लेना है। तो चम्मच तो हमारे पास होती है। तो देखिए इस तरह से हमें चार चम्मच लेके इसके अंदर रख देना है उल्टा, देखिए इस तरह से। और अब हम देखिए रोटी बना के इसके अंदर रखेंगे तो बिल्कुल भी रोटी ख़राब नहीं होगी। तो ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है फ्रेंड्स रोटी रखने का। तो अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और अगर आपको इस तरह की वीडियोस देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, thank you for watching my video.